जम्मू कश्मीर भारत देश का अटूट अंग है जम्मू कश्मीर के अंदर तिरंगे जंडे फैराए जाएंगे तिरंगा हमारा राष्टिय ध्वज है और जम्मू कश्मीर के अंदर बड़ी शान से हर व्यक्ति आजकल तिरंगा जंडा फैरा रहा है महभूबा मुफ्ती जैसे नेताओं को तकलीव होती है क्योंकि महभूबा मुफ्ती चाहती है कि किसी और देश का जंडा जमू कश्मीर में लगे आप वो लगने वाला नहीं है वो महभूबा मुफ्ती के खाव है जमू कश्मीर हिंदुस्तान है और यहाँ सिर्फ और सिर्फ तिरंगा जंडा फैराया जाएगा 2022 में आजादी के 75 साल पूरे हो रहे है और इस उपलक्ष में पूरे भारत देश में जितने भी सरकारी भवन है वहाँ बड़ी शान से और दूम धाम से तिरंगे जंडे फैराये जा रहे है उसी तरह जमू कश्मीर के अंदर भी हर सरकारी भवन के उपर हमारे राष्टिये ध्वज तिरंगे जंडे बड़ी शान से फैराये जा रहे है लेकिन मैबूबा मुफ्ती को जो तकलीव है वो सारी दुनिया जानती है मैबूबा मुफ्ती चाहती है कि जिस जंडे को जमू कश्मीर में फैराया जाए वो कियामत तक जमू कश्मीर में अब नहीं फैराया जा सकता जमू कश्मीर में सिरफ हिंदूस्तान का तिरंगा जंडा फैराया जाएगा क्योंकि जम्मू कश्मीर का हर जन्वानस जम्मू कश्मीर का हर व्यक्ति हिंदुस्तानी है और जम्मू कश्मीर की अवाम जम्मू कश्मीर की जन्ता हिंदुस्तान से प्यार करती है क्योंकि हिंदुस्तान हमारा अजीम शान हमारा मुल्क है हम अपने मुल्क को और अपने ति झाल झाल